तो दोस्तों, जैसा कि आज के समय में अब भारत दुनिया के उन चुनिंदा कंट्रीज़ में से एक है जो कि सबसे पहले तो एयरक्राफ्ट कैरियर जैसे जो बड़े एसेट्स हैं इनको बनाने में कैपेबल है और साथ ही साथ यहाँ पर अब हमारे पास में दो दो की संख्या में इस प्रकार के जो दो बड़े एसेट यानी कि आईएनएस विक्रमादित्य और आईएनएस विक्रांत, जो कि सेकंड जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो भारत ने खुद से बनाया है, तो ये दोनों ही भारतीय नौसेना की जो सर्विस है उसको ज्वाइन कर चुके हैं। तो भले ही ये हमारे लिए एक बड़ी अचीवमेंट है, लेकिन यहाँ पर इस अचीवमेंट के साथ में भारत के सामने एक छोटी सी समस्या ये है कि दोनों ही एयरक्राफ्ट कैरियर की जो एयर विंग है तो उसको मैनेज करने के लिए हमारे पास में प्रॉपर संख्या में जो फाइटर जेट्स हैं वे मौजूद नहीं है। अभी के लिए हमारी नौसेना के पास में आप सब लोगों को हो सकता है कि 42 से लेकर के 44 की संख्या में जो मिग 29 के फाइटर जेट है, जो कि मिग 29 यूपीजी वेरिएंट का नेवल वेरिएंट्स है, तो ये यहाँ पर इतनी संख्या में मौजूद है जो कि दोनों कैरियर के लिए सफिशिएंट नहीं है। तो इसी के चलते हमने एक टेंडर को जारी किया जिसके अंतर्गत यहाँ पर इस कंपटीशन के अंदर सबसे पहले यूएस के एफ ए एटीन सुपर हॉर्नेट और साथ में फ्रांस की साइड से इनके Rafale M फाइटर जेट ने पार्टिसिपेट किया। तो इसी को लेकर के एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिसके बारे में इस वीडियो के अंदर जानेंगे। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में जा करके जय हिंद कमेंट कर दीजिएगा। तो दोस्तों, हमारे एनएसए यानी कि अजीत डोभाल साहब की जो फ्रांस की विजिट है तो उससे पहले फाइनली फ्रांस की जो दसॉल्ट कंपनी है तो इन्होंने हमारी सरकार के सामने जो final Rafale M fighter jet का प्राइस है वो यहाँ पर सबमिट कर दिया है, जिसमें इन्होंने कई जो फैक्टर्स है उनको ऐड किया है। यानी कि यहाँ पर अब आप सब लोग कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं हमारी सरकार के सामने Rafale M फाइटर जेट के जो प्राइस है तो इनको लेकर के अब एक क्लियर पिक्चर सामने है। हो सकता है कि 28 से लेकर के 31 की संख्या में यानी कि 28 से लेकर के 31 की संख्या में Rafale M फाइटर जेट को हमारी नौसेना के द्वारा प्रोक्योर किया जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले जो दसॉल्ट कंपनी है तो दसॉल्ट ने यहाँ पर 36 राफेल फाइटर जेट के बेस पर ही जो प्राइस है उसको सबमिट किया है, लेकिन यहाँ पर इन्फ्लेशन जैसे जो फैक्टर्स है उनको ऐड किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर हमारी नौसेना की हमारी वायुसेना के कंपैरिजन में कुछ एडिशनल रिक्वायरमेंट्स है तो उनको भी यहाँ पर रखा गया है। इसके अलावा हमारी नौसेना ने दसॉल्ट कंपनी से 40 एडिशनल जो फ्यूल टैंक्स है तो उनकी भी डिमांड रखी है और इसके अलावा भी कुछ छोटे बड़े यहाँ पर मेजर चेंजेस को हमारी नौसेना के द्वारा डिमांड किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर ये जो 40 एडिशनल फ्यूल टैंक्स है तो इनका साफ मतलब है, आप सब लोगों को पता है कि जो नेवल फाइटर जेट होते हैं तो जब ये अपने कैरियर ऑपरेशंस को परफॉर्म करते हैं तो उस दौरान में बेसिकली इनकी जो पेलोड कैरिंग कैपेसिटी है वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। आमतौर पर जो वेपनरी कैपेसिटी है उसको कम रखा जाता है, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्यूल को कैरी किया जा सके, जिससे कि जो रेंज है वो भी यहाँ पर बढ़ती है। इसके अलावा यहाँ पर हमारी नौसेना रुद्रम जैसे जो मिसाइल सिस्टम है उनका इंटीग्रेशन चाहती है। हमारी अस्त्र मिसाइल का जो इंटीग्रेशन है वो यहाँ पर पहले से चल रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर आप सब लोगों को ये न्यूज़ भी काफ़ी बार सुनने को मिली होगी कि हमारी नौसेना और वायुसेना ये चाहती है कि समानता के लिए हमारे पास में जो राफेल फाइटर जेट है तो इनके अंदर हमारे खुद के उत्तम ई एस आर रडार का इस्तेमाल किया जाए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कुछ जो रिपोर्ट्स हैं वे ये सजेस्ट कर रही है कि हमारी एमओडी के द्वारा ये जो यहाँ पर डिमांड रखी जा रही थी ई एस आर रडार का राफेल के अंदर इंटीग्रेशन करने को लेकर के, तो इसको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो यहाँ पर मोस्ट प्रोबेबली चांसेस है कि अब ए एस आर रडार का जो इंटीग्रेशन है वो आप सब लोगों को राफेल फाइटर जेट के ऊपर देखने को ना मिले। लेकिन यहाँ पर ये कोई बड़ा इशू नहीं है, क्योंकि इससे पहले भी राफेल फाइटर जेट के अंदर जो रडार लग करके आता है वो काफ़ी ज़्यादा कैपेबल है, काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। लेकिन यहाँ पर अगर हमारा खुद का ए एस आर रडार इसके ऊपर इंटीग्रेट हो जाता तो इससे डेफिनेटली भारत को कहीं ना कहीं एक बड़ा एडवांटेज मिलता। फ्लीट के अंदर जो समानता है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ती और जो वेपन्स है उनके इंटीग्रेशन को लेकर के हमारे लिए जो आसानी है वो भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा होती, क्योंकि अपने वेपन के अंदर, अपने रडार के अंदर जो आप कह सकते हैं कि एक कॉम्बिनेशन बिठाना होता है तो वो काफ़ी ज़्यादा इजी इसके लिए रहता है। तो दोस्तों ओवरऑल इस सारी डेवलपमेंट के बाद में अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। क्या अब फाइनली यहाँ पर कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स डील्स को लेकर के देखने को मिल सकती है या फिर नहीं, इसके बारे में भी नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। बाकी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।